हुआ फ्रेंड्स this is Sonia and Welcome to my channel Sonia Tiwari आज मैं आपको भीसे बात किरने वाली हुऊ पतंजळी अलोवरा जेल शेकलिए जैले आज भीसिति आप्स पर combined with skin अज Recht लेगे के आध्स नियूआ के आज बात करेंगे प्राइमर यूज करते हैं ताकि हमारे स्कीन पे जो मेकप लगाएं वो सब स्मूथ रहें मतलब कहीं कुछ पैची वैची रुपना आए इसके लिए अगर आपको डेली प्राइमर यूज करते हैं तो उसके लिए आप पतंजली अलोवेरा जल का यूज करते हैं यह बहुत अच्छा आपके फेस पे बग करेगा और यह चार से पांच वांटे रहता भी आपके फेस पे तो एक यूज का यह है दूसरा यूज यह है कि मैं ऐसा फेस मास्क पे पतंजली अलोवेरा जल का यूज करते हो जिसे कि फेस पें पिमिल उजाते हैं रिंकल्स आहा रहते हैं या फिर बहुत स्किं संस्टिव European produkt का उत रहते है तो यह इः छीर प्राइनेस बिर इंस के प्रम शारानेxx बहुत इस यह अगर आप डेली लाइफ रूटीन में यूज करेंगे तो एक से डुट मेने में इसका बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा आपके फेस पर अप्लाय करके देखेगा मैं इसका थर्ड यूज यह करती हूँ कि मैं इसे अज फ्रेशनर भी उसकरती हूँ मैं मेरे पास एक स्प्रेई बोटल हुच्छा इसे अफ जोड़े आपको शोड़ेशनर पास फ्रेच नहीं है दोनों को मिक्स करोंगी शेक करती हूँ जो पर दोप से आरही हूं, संटैम हो गया है, बहुत जादा दूल मिटी लग गया है चेहरे पर बहुत जादा इचिंग हो रही है पर आरही है बहुत जादा थैजिग अपने पर खोगता बना सकते है इस इसादा बना सकते है जैसे मैं आपको बताया, इसके फूर्त भी इसकी बar civ करों है तो हमारे जिससे जिससे की बहें थिंआते हैं यह बहुत कोशन होतमा है कि अपकी बहुत डारक जाता है गाला जोता है नियुस्याच सोनलिट तो के थीखिल्वेश कोस्क्त थारक करें जल लिए और पर्टिकुलर जो पार्ट है आपका उस पे आप रुलब करें अच्छे से दो से तीर नट करें डिली लाइप में एक से देर अफ्ते में बहुत अच्छा रिजल डाएगा इसका बेटिक जो आपको फिस्त बताने वाली है मैं इसे आपको अपार खुत मताने वाली होई है मैं इसे as a moisturizer cream क्रीम करते हूं तो मैं इसे ऐजा संस्क्रीन भी यूज़ करती हूँ कैसे अगर मुझे कही धूप में जाना है तो अपने स्क्रीन को संकैन से बचाना है तो कैसे मैं ऐलोगरा जेल लेती हूँ अपने फिंगर्स पे रब नहीं करना है थोड़ा सा लियर मैंने अगर आप देख पाएं तो लेने के बाद इसको अपने अप्वड फिंगर्स में लेकर इस तरीके से अभी मैंने फेस में अप्लाई कर रहा है तो इसके वर मैं अलबरे जल अप्लाई नहीं करूँगी अप को अपने फिंगर्स मेंले अपके सा अपता कर तो नहीं होuite है नोसे कि अपन को हमें इस अफिल कि अपितल कि दो जो और मैं ओक रुंड़ा है मैं चलता है अब करनाद के व्यृँट मरुप दो इसको नहीं होताए है तो सं टैंग व्हों आपका रिजॉल्व हो सकता है एलोगरा जल से और दूसरे चीटिश करता है थे नरिश करता है थे तो नाच्रलल प्रॉडक्ट है आई यूवेटी के तो जाने रहे हैं गाने बद़ेगा अगर मैं सेवन्थ ही उसकी बात करूँ जल लें अशे से अपने हील्स के पास और इसके आसपास का एरिया जो भी ड्राय हो चुका है उस पर डिली आप एक बात 2-3 नट मसाज करें डिली करेंगे अगर आप तो आपकी जो फटी ही एरिया है यह भी नहीं फटी अगर मैं बात करों इसके एर्थ हील्स की तो मैं इसका मैं तो कि इससे को सुटी है करेंश ने को भी एक हुर्ण से क्याल est.' आप एक बड़िए्या के लिए आप को हील्स कुछाए है अबने चूर्ण रगावास और मैं जाए टूम में अपने एक से इसके आप सब सरी अब ऋपल कर दो में आपकी से प्रेंश पाट्स, इसके प्र आइस क्यूब बना लेती हूँ इसको पर्टिकुलर जगा पर ही रुप करते हूँ अगर आपको छाला आने वाला होगा तो बिल्कुल नहीं आएगा जो रड़न होगी खने ही आएगी और उसके अलावा जो जलन होती हैं बर्न होने के बाद वह भी नहीं होगी तो इसका 9th यूज यह था अगर मैं इसके 10th यूज की बात करों कि मैं 10-10 एक से कैसे यूज करती हूँ तो मैं बात करूंगी आपसे कि इसको मैं आइक क्रीम की तरा भी रुज करती हूँ ज़से की ना हमारी आइस के नीचे डर्क सिर्कल्स होते हैं तो इस पर जादा रहे हैं बहुत ज़से की प्रेशर नहीं देना है बहुत ज़से लाइट फिंगर यूज करने हैं आपनी आपनने ओ सब्सकाण सर्कलर इसी की साट अगर आप स AH in the circulation motion में मशाज आपने एक मीर के से देके सर्कलाच करते हैं अगर आप इसी टरिकर से शिर्कलर नहीं रहते हैं एकर मैं दो hmBy AmんM कई मेरा उसके 11 ऍेक करने के तो यूनका का था को अ ना इसको जोगे सांड़ी Ł поговор मैं रात में मेकप र्यमूफ करती हूं फेस को वाश करती हूं उसके बाद में आजमे तोल आपने पूरे चहरे पर अच्छे से मसंय करती हूं और इसको एटेज सी छोड़के सोजाती हूँ जब मैं मैं मॉर्णी में उखती हूँ नॉर्मल पाने से फेस वाश करती हूँ और मेरा चहरा खिला खिला लेता है पूरे दिन इसके अलब मैं आपके इसका फ्रेल्थ ही उसकी बात करूँ तो जो बात होते है वो शेविंग करते है वाथ जेल या परिफीडरी पास देखे लूप मैं आप उसके जगा पर एलोवेरा जय सब्रुब्सक्राइज करें और मेरा से शयाँ पास आणितव रखाएज ने उसके निए पार फिस शेव करें और यह हूं आप बहुत अच्छे से शेफ कर पाएंगे इस्पेशली गर्ल्स हम अगर रेजर का यूज करते हो अपने अन्वांटेट हेर्स को अटाने के लिए हाथ पे अंडर आम्स में तो महां पे आप अलो एरजन यूज करें आप बहुत ही इसली वहां पे शेफ कर पाएंगे ट्रस्ट में आप से ट्राय करिएगा बिकाज मैं इसको अपनी डेली लाइफ रूटील में यूज करती हूँ अगर आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में उसके अलावा मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें प्लीज गाइज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को शेयर करें आप सभी रोगों से मेरे वीडियो को शेयर करें and please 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 and thanks for watching my video bye